दोस्तों, आपका phone hack to nahi, ये कैसे पता करें? आज की इस video को आप शुरू से लेकर लास्ट तक ध्यान से देखिए। इस video में मैंने आपको तीन मेथड बताए हैं जिनसे दोस्तों आप बड़ी आसानी से पता लगा सकते हैं कि आपका phone hack to nahi हो गया है। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में फ़ोन वाले एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। फ़ोन वाले एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर आपको थ्री डॉट देखने को मिले होंगे। इन थ्री डॉट पर ही आपने क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको सप्लीमेंट्री सर्विसेज की एक ऑप्शन देखने को मिल रही है, इसी में आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रही होगी कॉल फॉरवर्डिंग। इसी वाली ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे। कॉल फॉरवर्डिंग वाली ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप वॉइस कॉल्स में क्लिक करेंगे। वॉइस कॉल्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन आ जाती है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं नो नंबर सेट के ऑप्शन आ रही है। अगर इनमें से किसी भी ऑप्शन में आपको नंबर सेट यहाँ पर देखने को मिल रहा है तो यहाँ से दोस्तों आप उस नंबर को हटा देंगे, क्योंकि यहाँ पर नंबर फॉरवर्डिंग के थ्रू यहाँ पर आपके मोबाइल को हैक किया जा सकता है। तो यहाँ पर चारों में दोस्तों सेम ऑप्शन को आप देख सकते हैं, इन चारों में सेम यही ऑप्शन होनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों आप सेकंड मेथड को चेक करेंगे। यहाँ पर आपने क्या करना है, अपने फ़ोन में जाकर सेटिंग्स को यहाँ पर ओपन कर लेंगे। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिली होगी biometric and security. Biometrics and security में क्लिक करने के बाद सबसे लास्ट में स्क्रॉल डाउन कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं आपको अदर सिक्योरिटी सेटिंग्स के ऑप्शन देखने को मिले होगी। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों डिवाइस एडमिन ऐप्स में क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों डिवाइस एडमिन ऐप में क्लिक करने के बाद चेक कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों फाइंड माई डिवाइस के नीचे अगर आपको कोई भी ऑप्शन देखने को मिल रही है तो यहाँ पर दोस्तों आपका mobile hack हो चुका है, उसको तुरंत यहाँ से दोस्तों आपने हटाना है। कोई अनदर एप्लीकेशन जैसे कि दोस्तों आप अपने फ़ोन में एपीके एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं वो भी दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको एपीके एप्लीकेशन बिल्कुल भी अपने फ़ोन में डाउनलोड नहीं करना है, क्योंकि वो आपके मोबाइल के लिए हार्मफुल होते हैं। तो यहाँ से तुरंत उन एप्लीकेशन को आपने हटा देना है। इसके बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन में थर्ड वाले ऑप्शन को चेक करेंगे। इसके बाद आपने क्या करना है, अपने फ़ोन में व्हाट्सअप एप्लीकेशन को ओपन करना है। व्हाट्सअप को दोस्तों जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं साइड में आपको थ्री डॉट देखने को मिलते हैं, इसमें आपने क्लिक करना है और लिंक डिवाइसेस में क्लिक करना है। जैसे दोस्तों लिंक डिवाइस में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप नीचे चेक कर लेना, यहाँ पर आपके व्हाट्सअप को हैक तो नहीं किया होगा, क्योंकि व्हाट्सअप के थ्रू भी आपके मोबाइल को हैक किया जा सकता है। तो यहाँ पर कोई भी दोस्तों क्रोम या गूगल की ऑप्शन नहीं होनी चाहिए। अगर क्रोम या गूगल की ऑप्शन देखने को मिली है तो उसको तुरंत आप यहाँ से हटा दीजिए, क्योंकि आपके मोबाइल को वहाँ से दोस्तों हैक किया जा रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप तीनों मेथड को फॉलो करने के बाद अपने मोबाइल को चेक कर सकते हैं कि आपका mobile hack to nahi है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये video आप सभी फ्रेंड को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आए तो दोस्तों इस video को आप लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लेना।